नमस्कार दोस्तों, संगित के बड़े बोली स्मालिका में आपका स्वागत है आज का ये विचार है सामवेद का उपवेद गंदर्ववेद कमहत्व इसी से पता चलता है गिता में कहा है कि वेदाना सामवेदोस में महाबारत में गिता के अतिरिक अनुशाशन परव में भी सामवेद की महत्पा को दर्शाय गया है सामवेदस्च वेदाना जदुशा शतरुद्रियम सामवेद के विभिन रिचा के विधीवत गायन अदिसे रोग व्यादियों से मुक्त हुआ जा सकता है यो बचा जा सकता है तथा उच्चतम चेतना की सिध्धी हो सकती है सामवेद ग्यान योग, कर्मयोग और भक्तियों की त्रिवेणी है रुशियों ने विशिष्ट मंत्रों का संकलन करके गायन की पध्धती विकसित की अधुनिक विज्ञान भी इस तक्थे को स्विकार करने लगे है कि समस्त स्वर, ताल, लए, छंद, गती, मंत्र, स्वर, चिकिस्सा, राग, नुत्यमुद्रा, भाव, अधी, सामवेद से ही निकलते है तो ये रहा आज का विचार आप डिस्क्रिप्शन में हमारे यूटूब चानल की लिंक दी हुए है ब्लॉग की लिंक दी हुए है आप जरूर विजिट करें मिलते हैं अगले एपिसोड में तब तक के लिए धन्यवाद